नमस्कार, जय माता की। कैसे हो आप सभी? मैं श्रवण राजपूत, Maa Durga Reiki and Lama Fera healing centre Chandigarh में आप सभी का स्वागत करता हूँ और भगवान से <clears throat> प्रार्थना करता हूँ आप सभी अपने घर में सुख समृद्धि शांति के साथ रहें। सबसे पहले आप सभी को नए साल की ढेर सारी शुभकामनाएं। अ, हम प्रार्थना करते हैं माँ दुर्गा, माँ काली, भगवान श्री विष्णु से, गुरु नागा बाबा जी से कि आपके घर में, आपके परिवार में, आपके आसपास, आपके बिजनेस में, परस में, तिजोरी में, हर जगह सुख संपत्ति मिले, सुख समृद्धि मिले, नए साल में सफलता मिले, सक्सेस मिले, हैप्पीनेस मिले और आपको माँ का, माँ दुर्गा, माँ काली, शिव विष्णु का आशीर्वाद हमेशा आपके सर पर बना रहे। आप नए साल में 2021 में वो काम सक्सेस कर जाए जो इस साल में या पिछले सालों में आपसे नहीं हुआ है, और आपके जो कष्ट हैं, आपकी जो नेगेटिविटी है, वो सारी की सारी भगवान माँ दुर्गा, माँ काली, भगवान श्री विष्णु बिल्कुल दूर करे। जय माता दी। आज मैं आपको बताने जा रहा हूँ, देखिए हम Reiki Lama Fera healing therapist हैं, लेकिन जो ये छोटे-छोटे उपाय बता रहा हूँ मैं उनके लिए बता रहा हूँ जो ज़्यादा पैसे खर्च नहीं कर सकते, रिजल्ट हंड्रेड परसेंट मिलेगा। पॉजिटिविटी होती है, जो बताते हैं तो पॉजिटिव एनर्जी होती है। ये उनके लिए जो पैसे खर्च नहीं कर पा रहे, जिन पे पैसे कम है, ठीक है ना, किसी कारणवश, अदरवाइज जो पॉजिटिव है जिनके पास हाथ पैर तो पैसे कमा लेते हैं, पैसे आ भी जाते हैं, लेकिन कईयों पे कहीं किसी कारणवश नहीं होते, तो मैं ये छोटे-छोटे उपाय इसलिए बताता हूँ। देखिए इनसे मुझे कोई पैसा नहीं मिल रहा है इस उपाय बताने से, मैं आपको शेयर कर रहा हूँ। मेरी भी थोड़ी क्या हो रही है कि इन चीज़ों में थोड़ा एक्सपीरियंस हो रहा है, अलग-अलग से भी ये चीज़ भी इस तरीके से भी हो सकती है, और आप लोगों को अच्छा लगेगा, आप लोगों को बेनिफिट होगा, उससे अच्छा आशीर्वाद और फल हमारे लिए क्या होगा। क्योंकि जब आप लोग अच्छे होंगे इन चीज़ों से, छोटी-छोटी बातों से, तो आपके अंदर से एक परे एक दुआई निकलेगी जो बहुत अच्छी होती है, जो लाखों करोड़ों रुपए से बहुत ज़्यादा होती है। तो आज मैं आपको छोटा सा जो शनि देव जी का मन वो है, कहते हैं जो शनि जिस पे भारी होते हैं तो उनके मोस्टली सारा कुछ उल्टा पुल्टा हो जाता है, चाहे वो बिजनेस हो, नौकरी हो, गृहस्थ जीवन हो, कुछ भी हो, सारा उल्टा पुल्टा हो जाता है। लेकिन मैं ऐसा मानता नहीं हूँ, लेकिन मोस्टली होता है जो लोग, अ, कुंडली दिखाते हैं या कुछ करते हैं। मैं ये मानता हूँ कि शनि देव जी जो, अ, ग्रह हैं, देवता हैं, वो न्यायप्रिय हैं। जब वो किसी को न्याय देते हैं तो उसके लिए धन के भंडार भर देते हैं। जब कोई अच्छे बुरे काम करता है, बुरे काम करता है तो उसके लिए वो साढ़े सती जो भी है वो बन के आते हैं और उसका नुकसान करते हैं। मैं इस चीज़ पे विश्वास करता हूँ कि पॉजिटिव के लिए पॉजिटिव, नेगेटिव के लिए नेगेटिव। फिर भी मैं आपको एक उपाय छोटा सा बता रहा हूँ, जो ज़्यादा, अ, लंबा चौड़ा नहीं कर सकते, अ, जो विद्वान पंडित उनके पास नहीं जा सकते, पैसे ज़्यादा नहीं खर्च कर सकते, तो अपने घर से ही कर सकते हैं। ये छोटा सा उपाय आप करिए तो आपके शनि की जो, अ, पीड़ा है वो धीरे धीरे समाप्त हो जाएगी। ये Reiki से हटके मैं उपाय बता रहा हूँ आपको।
आपको करना क्या है, शनि के बुरे प्रभाव से पीड़ित व्यक्ति को एक धातु का बना हुआ शनि यंत्र लेना है। शनि यंत्र आपको कहीं भी मिल जाएगा जहां पे पूजा पाठ की दुकान होती है। उस शनि यंत्र को आपने ग्यारह हजार ग्यारह हजार इलेवन थाउजेंड बार ओम शनिश्चराय नमः, ओम शनिश्चराय नमः, ओम शनिश्चराय नमः, बस इतना छोटा सा मंत्र पढ़ना है ग्यारह हजार बार। आप ग्यारह हजार बार एक दिन में भी कर सकते हो, ग्यारह हजार बार आप सात दिन में भी कर सकते हो, ग्यारह हजार बार आप ग्यारह दिन में भी कर सकते हो। छोटा सा मंत्र है, पूरी स्पीड में माला कर सकते हो, आप चैंट कर सकते हो। वैसे तो रुद्राक्ष माला से कर सकते हो, अगर आपको शनिदेव के लिए काले रंग की माला मिल जाए, लेकिन महंगी होती है, उस पर जाने की जरूरत नहीं। आप रुद्राक्ष माला सस्ती होती है, आराम से बैठ के उस पर कीजिए। जिसपे रुद्राक्ष माला भी नहीं है, आप उंगलियों पे कीजिए। इससे सबसे याद रखने का उपाय क्या है कि भी कितनी माला हो गई। आप चने चना रख लीजिए, राजमा रख लीजिए, कुछ भी ड्राई फ्रूट रख लीजिए, जो काउंट एक सौ आठ रख लिए मान ले आपने चने, तो आपने एक माला की, आपने एक सौ आठ माला अगर करनी है तो इकट्ठी, अगर आपने ग्यारह माला करनी है तो ग्यारह चने रखो, एक माला के एक चना सरका दिया, एक माला के एक चना सरका दिया। अगर आप फिंगर पे काउंट नहीं कर सकते Mantra को तो एक सौ आठ चने या कुछ भी धातु रख लो छोटी छोटी या खाने की चीज, उसको एक एक सरकाते रहो, आपको काउंट रहेगा एक सौ आठ हो गए हैं, क्योंकि एक सौ आठ एक माला में एक सौ आठ काउंटिंग होती है। तो ओम शनिश्चराय नमः, इस मंत्र से ग्यारह हजार आपने जप करना है उस यंत्र पे, शनि यंत्र पे। उसके लिए अवचेतित उसको मतलब चार्ज करने के लिए आपने करना क्या, एक चौकी लगानी। चौकी मतलब जैसे छोटा सा वो कुछ भी लकड़ी का बना होता है, मिल जाता है मोल मोल मिल जाता है। चौकी भी ना मिले आपको, आपके घर में फट्टा होगा लकड़ी का, उसके नीचे रखने के लिए कोई ईंट को छोटी मोटी बना के उस पर बना लीजिए आप। उस यंत्र को रखिए, उस यंत्र के नीचे काले रंग का कपड़ा या फिर नीले रंग का कपड़ा रखिए, बिछा कर उस पर। उसके बाद आपने यंत्र रखना उसके ऊपर। जब आप यंत्र रख दोगे तो आपने उसके दाहिने ओर, यंत्र के दाहिने ओर तेल का दीपक जलाना, सरसों के तेल का। सरसों का तेल का दीपक जब जलाओगे, धूपबत्ती लगाओगे, यंत्र सामने रखोगे, तो फिर उस यंत्र को आपने चार्ज करना है। अंग्रेजी में चार्ज बोलते हैं, एक्टिव करना है ग्यारह हजार मंत्र पढ़ के।
ओम शनिचराय नमः। और उस यंत्र के साथ आपने एक बिछुआ का बीज, बिछुआ का एक बीज अपने साथ रखना है। बिछुआ का एक बीज, बिछुआ एक पेड़ होता है छोटा सा, उसका एक बीज अपने साथ रखना है। आप पंसारी से जाके पूछेंगे बिछुआ का बीज दीजिए, वो दे देगा। पंसारी मतलब कौन होता है? जो आयुर्वेदिक दवाइयां, मतलब जो देसी जड़ी बूटियां देते हैं, मंडी में होती है दुकानें, कहीं और भी होती हैं। बिछुआ, बिछुआ का बीज बोलोगे तो मिल जाएगा। उस यंत्र के साथ जिसपे शनि का प्रकोप है, बिछुआ का बीज अपने साथ रखना है। धीरे धीरे शनि देवता का जो कुप्रभाव है, बुरा प्रभाव है, इंसान से खत्म हो जाएगा। उसके साथ आप अगर एक्स्ट्रा करना चाहो तो हनुमान चालीसा पढ़ सकते हो। और जब ये खत्म हो जाए, लास्ट में आपने यंत्र और बिछुआ का बीज, उन दोनों को चलते हुए पानी में प्रवाहित कर देना है। छोटा सा उपाय है, कोई पैसा ज्यादा नहीं लग रहा, खाली आपका दस बीस रुपए का शनि यंत्र आएगा, बिछुआ का बीज बिल्कुल सस्ता मिल जाएगा। घर में आपके काला कपड़ा भी होता है, नीला कपड़ा भी होता है, घर में आपके फट्टा भी होता है, ईंट भी होती है नीचे रखने, चौकी बनाने के लिए, और दिया सरसों का तेल सभी घर में होते हैं। तो इससे कोई भी कर सकता है अपने घर में बैठकर आराम से, पैसे खर्च करने की जरूरत नहीं है। तो यंत्र बना बनाया मिल जाता है, तो आप इसको कीजिए। शनिदेव, शनिदेव जी आप पे प्रसन्न होंगे, आप पे जो उनकी बुरी नजर है, कुप्रभाव है, वो शांत हो जाएगा। ठीक है, आप भी सोच रहे होंगे Reiki से हटके कहाँ बता रहे हैं, मैं आप लोगों के लिए ही बता रहा हूँ। ज़्यादा हर एक इंसान के पास इतना पैसा नहीं होता कि जाके पंडित विद्वानों से, लोगों से जाके वो पूजा पाठ करवाए, हर रोज सौ दो सौ रुपये जैसे करे या शनिवार को करे, क्योंकि कईयों को कम होता है तो सौ दो सौ का मतलब क्या होता है, एक दिन हफ्ते में आपने कर दिया तो पाँच हफ्ते हो गए तो हजार डेढ़ हजार रुपये आपके चले गए, वही आपके खाने पीने परिवार के काम आएंगे। तो कोई भी कर सकता है, धनवान भी इस उपाय कर सकता है घर से ही, और गरीब भी कर सकता है, ये सभी के लिए है। वैसे सभी गरीब ही हैं, जो आपके पास है सब ऊपर वाले का है, ऊपर वाले ने आपको दिया हुआ है तो सब ऊपर का ही मान के चलिए आप। तो आप कीजिए, आपको बेनिफिट होगा और आपको ज़्यादा भाग दौड़ की जरूरत भी नहीं है, अपने घर से करना है।
ठीक है जी, नमस्कार, जय माता की। नेक्स्ट वीडियो में आपसे फिर मुलाकात होगी, तब तक के लिए नमस्कार, जय माता की। अपना ख्याल रखिए। जय नागा बाबा। नागा साधु कौन है? हमारी धरती के गुरु हैं, जो बहुत ही एनर्जी वाले, बहुत ही पॉजिटिव, बहुत ही शांत स्वभाव, जो इस दुनिया में नहीं है, मतलब आत्मा है, सोल है, जिंदा ही है, हजार साल पुरानी समाधि है। तो नागा साधु जी हैं, वो गुरु हैं। माँ दुर्गा तो सुप्रीम गुरु है, ग्राउंडेड गुरु है, Angel जिसको बोलते हैं। इसलिए मैं बीच बीच में आपको कभी सुना होगा नागा बाबा की जय बोलता हूँ। नागा, N A ji A, नागपंथ।